ये तारीख थी 16 मार्च 2022। राजस्थान के अलवर के ततारपुर में एक पुल के ऊपर जब कुछ लोग गुजर रहे थे तो उन्हीं में से एक व्यक्ति की नज़र पुल के नीचे की ओर पड़ी। तब उसे दिखाई दिया कि एक प्लास्टिक के बोरे में कुछ अजीब सा बंधा हुआ है, जो दिखने में बहुत ही अजीब लग रहा था और उसकी दुर्गंध दूर दूर तक फैल रही थी। तब वो व्यक्ति पुल से उतरकर नीचे आता है और जैसे ही वो बोरे के पास पहुंचा तो उसे बहुत ही अजीब सी स्मेल आने लगी। प्लास्टिक के बोरे में अच्छे तरीके से बंधे होने के कारण वो स्मेल कुछ अजीब सी महसूस हो रही थी। जब उस व्यक्ति ने भांप लिया कि उस बोरे में जरूर तो कुछ गलत है, तब उस व्यक्ति ने स्थानीय अलवर के पुलिस को सूचना दी और सूचना मिलते ही वहां के पुलिस अपनी एक टीम के साथ घटना स्थल पर पहुंचती है और जब वो बोरे को खोलकर देखा गया तो उसमें एक महिला का शरीर पाया गया, जो कि किसी तरह से क्षतिग्रस्त नहीं था, यानी कि उसके शरीर पे कहीं भी चोट या फिर घाव का कोई भी निशान नहीं पाया गया था। पर यह साफ था कि इसके पीछे जरूर किसी की गहरी साजिश रही होगी। पर क्या थी वो साजिश और किसने और क्यों उस बेचारी ट्यूशन पढ़ाने वाली महिला को इस अंजाम तक पहुंचा दिया था, सब कुछ डिटेल में बताऊंगी, हर एक चीज को सिलसिलेवार तरीके से सुनाऊंगी। और मैं दावा करती हूं कि आज की इस कहानी में जो ट्विस्ट आप सभी को सुनने को मिलने वाला है वो आज से पहले किसी भी क्राइम स्टोरी में आपने न तो सुना होगा और ना ही सोचा होगा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Crime Adda पर और मैं हूं आपकी दोस्त दिव्या। दोस्तों, सबसे पहले आप वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि ये आपके लिए तो फ्री है लेकिन हमारी इससे बहुत ही मदद होती है। साथ ही इस पूरी कहानी को सुनने के बाद इस कहानी से आपको क्या सीख मिली और इस कहानी के बारे में आपकी क्या राय है और इस चैनल के बारे में अगर कोई भी सुझाव है तो मुझे कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा। तो जैसे ही घटनास्थल पर पुलिस पहुंचती है, तुरंत ही वो पुलिस महिला के शव को ऑटोप्सी के लिए भिजवा देती है और इधर बाकी के पुलिस वाले खुद ही छानबीन में लग जाते हैं। हालांकि महिला के पास से किसी भी तरह की आइडेंटिटी या फिर पहचान पत्र नहीं मिल पाया था, जिससे कि उसकी पहचान की जा सके कि वो महिला कौन थी और कहां से आई थी। सबसे पहले तो उस पुल के आसपास के लोगों से पूछताछ की जाती है। उस बोरी की फोटो को दिखा करके स्थानीय लोगों से पूछा जाता है कि क्या आपने इस तरह की बोरी को किसी शख्स को पुल के ऊपर से नीचे फेंकते हुए देखा है।
काफ़ी पूछताछ करने के बाद भी किसी भी तरह की कोई भी जानकारी हासिल नहीं हो पाती है, जिसके बाद अब पूरे राजस्थान में उन दिनों हुई गुमशुदा महिलाओं के बारे में पता किया जाता है कि उस उम्रदार महिला की कहीं कोई लापता या फिर किसी थाने में एफआईआर तो दर्ज नहीं थी, लेकिन उससे भी कुछ भी हासिल नहीं हो पाता है, क्योंकि किसी भी थाने में ऐसी कोई रिपोर्ट पाई ही नहीं गई थी और इसलिए पुलिस वालों का चैलेंज यहाँ पर और भी बढ़ जाता है। इसलिए अब उस खबर को उस मृतक महिला की फोटो के साथ न्यूज़पेपर के माध्यम से पूरे राजस्थान में सर्कुलेट किया जाता है, पर उससे भी कोई भी फायदा नहीं हुआ और ना ही उनके परिजनों में से कोई भी उस महिला के शरीर को क्लेम करने आया और ऐसे ही 48 घंटे से ज़्यादा का समय बीत जाता है और अब उसकी रिपोर्ट आती है, यानी कि ऑटोप्सी की रिपोर्ट आती है, तो उसमें भी कुछ खास पता नहीं चल पाता है। बस यही पता चलता है कि उस महिला के गले को दबाकर उसकी साँसें रोकी गई थी और आगे की छानबीन करने के बाद भी राजस्थान पुलिस के हाथ कुछ भी नहीं लग पाता है और इसलिए अब पुलिस वाले थोड़ा आराम से और ध्यान से इस केस को देखने की कोशिश करते हैं कि कोई ऐसा अलग कोई सुराग तो नहीं छूट रहा है जिस पर उनकी नज़र ही ना पड़ी हो। तो तब जाकर पुलिस वालों ने इस बात का ध्यान दिया कि ना तो उस महिला की पहचान हो पाई और ना ही किसी ने थाने में आकर गुमशुदा होने की एफआईआर दर्ज करवाई थी। तो शायद ऐसा हो सकता है कि ये महिला कोई दूसरे स्टेट की हो या ये घटना का अंजाम किसी दूसरे स्टेट में दिया गया हो और उसके बाद उस मर्डर करने वाले व्यक्ति ने अपनी गाड़ी में बोरी को डाल करके यहाँ पर आकर ठिकाने लगाया हो। तो फिर इन्हीं बातों के आधार पर ध्यान देते हुए आगे की जांच पड़ताल शुरू की जाती है। उस पुल से होकर गुजरने वाले जितने भी रास्ते थे उन सभी रास्तों में लगे हुए सीसीटीवी फुटेज को खंगालना शुरू किया जाता है और ऐसे ही सैकड़ों सीसीटीवी फुटेज खंगालते हुए पुलिस वाले एक रास्ते में मौजूद सीसीटीवी को देखने पहुंचे, तभी वहां से पुलिस वालों को एक बहुत ही बड़ी जानकारी मिली दोस्तों कि 14 मार्च को एक सफेद रंग की गाड़ी वहां पर काफी बार चक्कर लगाती हुई नजर आई थी। अब सीसीटीवी फुटेज के आधार पर ये तो पता चल गया था कि गाड़ी सफ़ेद रंग की थी, लेकिन समस्या यहाँ पर ये थी कि उस गाड़ी का साफ-साफ नंबर दिखाई नहीं पड़ रहा था। लेकिन हाँ, वो गाड़ी दिल्ली से चलकर वहां आई थी, इतना पता जरूर लग चुका था, यानी कि वो गाड़ी दिल्ली की थी और ये आगे की छानबीन में बहुत ही बड़ी भूमिका निभाता है।
इसके बाद पूरी पुलिस टीम एक्टिव मोड पर आ जाती है और जिसके बाद अब दिल्ली के रूट से हर एक टोल नाके पर टोल टैक्स पर लगे हुए सीसीटीवी की जांच की जाती है। तो पता चलता है कि 14 मार्च को उस तरह की गाड़ी जो कि दिल्ली से राजस्थान को आई थी, उन सभी का नंबर नोट करके उनकी जानकारी निकाली गई और वो भी पता किया गया कि दिल्ली में 14 मार्च से पहले किसी भी महिला की गुमशुदा होने की एफआईआर दर्ज किसी थाने में करवाई गई है या फिर नहीं, जिसकी उम्र लगभग 30 के आसपास हो रही हो। तब पता चलता है कि गांधीनगर के स्थानीय थाने में एक महिला जिसका नाम प्रियंका है, 14 मार्च की देर रात उसके पिता ने ये कहते हुए रिपोर्ट दर्ज करवाई थी कि उसकी बेटी दिन में एटीएम से पैसे निकालने तो गई थी, लेकिन उसके बाद वो वापस घर लौट कर नहीं आई। अब इतनी जानकारी मिलने के बाद राजस्थान की पुलिस ने जो 16 मार्च को पुल के नीचे से बोरी में महिला के शव को बरामद किया था, उसकी तस्वीर दिल्ली भिजवा दी गई और फिर प्रियंका के पिता को वो तस्वीरें दिखाई गई। तब उन्होंने पहचान लिया कि वो उन्हीं की बेटी प्रियंका ही है। और वहीं दूसरी तरफ पुलिस की एक और टीम सीसीटीवी फुटेज के आधार पर जुटाई गई जानकारी से सभी गाड़ियों के ऑनर के बारे में पता लगा रही थी और उन्हीं में से एक गाड़ी सुनैना नाम से रजिस्टर्ड थी, जो कि प्रियंका के आसपास में रहने वाली थी। जिसके बाद पुलिस की एक टीम तुरंत ही प्रियंका के परिजनों के पास पहुंचती है और उनसे पूछताछ करती है, जिससे पता चलता है कि प्रियंका एक Tuition teacher है, जो कि स्पेशली घरों में जाकर बच्चों को ट्यूशन क्लास दिया करती थी, जिनमें से एक नाम सुनैना का भी आता है कि प्रियंका सुनैना के घर जाकर पिछले सात सालों से उनके बच्चों को पढ़ाया करती थी। अब जैसे ही परिजनों से सुनैना का नाम पता चलता है तो पुलिस वालों का पूरा दिमाग ही घूम जाता है, क्योंकि गाड़ी के जो नंबर चेक किए जा रहे थे उसमें सुनैना का नाम सामने आया था, यानी कि उसकी गाड़ी 14 मार्च वाले दिन उस टोल टैक्स से गुजरी थी। अब पुलिस की टीम ने तुरंत ही इन दोनों कड़ियों को जोड़ लिया, क्योंकि परिजनों से सुनैना नाम जो सामने आया था वही नाम सीसीटीवी में कार के नंबर से भी सामने निकल कर आया था। अब पुलिस बिना देरी किए सुनैना के घर पर दस्तक देती है। बच्चे घर पर नहीं थे और उसका पति कपिल भी अपने कामकाज के सिलसिले में घर से बाहर गया हुआ था। पुलिस को अपने दरवाजे पर देखते ही सुनैना के पसीने छूटने लगे। हालांकि पूछताछ के दौरान वो नॉर्मल होकर सवालों के जवाब दे रही थी, लेकिन जब पुलिस वालों ने सीसीटीवी को दिखाते हुए सुनैना से पूछा कि ये गाड़ी जो आपकी है वो आपके नाम से रजिस्टर्ड है, जो कि 14 मार्च को राजस्थान में पाई गई थी, तो क्या आप बता सकती हैं कि ये गाड़ी या फिर आप यहाँ पे उस समय क्या करने गई थी और क्यों गई थी? तब सुनैना ने इस बात पे लड़खड़ाते हुए कहा कि हाँ, ये मेरी ही गाड़ी है, लेकिन मैं इसके बारे में कुछ भी नहीं जानती हूँ। अगर आप चाहें तो मेरे पति से पूछताछ कर सकते हैं, शायद वो इसके बारे में आपको कुछ बता सके।
फिर सुनैना ने जल्दी से अपने पति कपिल को कॉल करके घर पर बुलाया। तब पुलिस वालों ने वही फुटेज दिखाते हुए वही सेम सवाल कपिल से भी किया गया। तब इसका जवाब कपिल अच्छे से नहीं दे पाता है और वहीं पे हड़बड़ा जाता है, जिसके बाद पुलिस उन्हें उठाकर थाने ले जाती है और उनसे सख्ती के साथ पूछताछ करना शुरू कर देती है। हालांकि शुरुआती दौर में वो दोनों नानुकुर करते हैं, लेकिन जब पुलिस वाले अपने हथकंडे अपनाते हैं, आजमाते हैं, तब जाकर वहां पर एक ऐसी कहानी सामने निकल कर आती है जो कि शायद आपने कभी ऐसी कहानी सुनी ही नहीं होगी। अब यहाँ से कहानी फ्लैशबैक में जाती है। कपिल और उसकी पत्नी सुनैना, इनकी लाइफ में कोई भी दिक्कत, कोई भी परेशानी नहीं थी, क्योंकि कपिल पेशे से एक व्यापारी था। और वहीं प्रियंका खत्री, जिसकी उम्र लगभग 30 साल के आसपास थी, जो कि एक Tuition teacher थी और घटना से तकरीबन सात साल पहले कपिल को अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए, यानी कि घर पर पढ़ाने के लिए एक टीचर की, एक अच्छी टीचर की तलाश थी। तब कपिल को प्रियंका के बारे में पता चला और प्रियंका को कपिल के बच्चों को पढ़ाने का काम मिल गया। प्रियंका कपिल के बच्चों को पढ़ाने के लिए अब उनके घर पर आने जाने लगी और ये सिलसिला सालों तक ऐसे ही चलता रहा। हालांकि प्रियंका कपिल के बच्चों को पढ़ाने के लिए ही उनके घर पर जाया करती थी, लेकिन जब थोड़ा सा भी उन्हें समय मिलता तब कपिल और प्रियंका के बीच में नैन मटक्का शुरू हो जाया करता था और देखते ही देखते कपिल का Extra marital affairs प्रियंका के साथ शुरू हो गया, जबकि प्रियंका को अच्छे से मालूम था कि कपिल एक Shadishuda व्यक्ति है जिसके बच्चे भी हैं। फिर भी वो पीछे ना हटकर उसके रिश्ते को और भी आगे बढ़ाती चली गई। लेकिन यहाँ पर हैरानी वाली बात ये थी कि सुनैना को कभी भी उनके बीच के रिश्ते के बारे में कोई शक तक महसूस नहीं हुआ, ना ही कभी सुनैना को इस बारे में भनक लग पाई, क्योंकि प्रियंका कपिल को रक्षाबंधन वाले दिन राखी भी बांधा करती थी, ताकि सुनैना को ऐसा करने पर ये लगेगा कि वो उसके बच्चों की बुआ हुई, यानी कि कपिल की बहन। और शायद यही वो सबसे बड़ी वजह थी दोस्तों कि पूरे सात सालों तक कभी भी उनके रिश्ते के बारे में सुनैना को भनक तक नहीं लगी और उनके बीच ये सब कुछ चलता रहा। लेकिन एक बार जब कपिल प्रियंका के साथ में हसीन पल बिता रहा था, तब उसने अपनी पत्नी सुनैना की थोड़ी बहुत तारीफ कर दी थी, जिससे प्रियंका के अंदर थोड़ी बहुत जलन पैदा होने लगी और साथ ही उसे ये डर सताने लगा कि कहीं अब वो उसे छोड़ ना दे, इसलिए वो अब और भी ज्यादा अपनी ब्यूटी पर ध्यान देने लगी, इनफैक्ट उसे अपनी सौतन की तरह सुनैना को उसके पति कपिल के सामने नीचा दिखाने की कोशिश करती रहती थी कि मैं यानी कि प्रियंका सुनैना से ज़्यादा खूबसूरत है और ऐसे ही काफ़ी समय बीतता चला गया। लेकिन ये सिलसिला नहीं थमा। इनफैक्ट प्रियंका की अब काफ़ी उम्र भी हो चली थी, इसलिए जब भी उसके घर वाले उसके लिए लड़का तलाश करते थे तो प्रियंका कपिल को एज अ बॉयफ्रेंड अपने होने वाले मंगेतर से बात करवा दिया करती थी। फिर क्या था, हर एक रिश्ता टूटता चला गया और ऐसे ही दोनों ने मिलकर कई रिश्ते तोड़े, क्योंकि अब प्रियंका कपिल के बिना नहीं रह पा रही थी। और कपिल का क्या था, वो तो केवल टाइम पास कर रहा था, जो कि प्रियंका के समझ में नहीं आ रहा था। यहाँ तक कि प्रियंका ने तो एक बार तक खुद को खत्म करने की कोशिश तक की, जब उसे शादी करने के लिए दबाव बनाया जा रहा था। फिर आगे चलकर यही सब देखते हुए प्रियंका ने सोचा कि अब छिप छिपा कर कितना दिन मिल सकते हैं, मिलने से बेहतर है कि वो कपिल से शादी ही कर ले, नहीं तो उसके घर वाले कहीं ना कहीं उसकी शादी करवा कर ही मानेंगे। जब यही बात प्रियंका ने कपिल के सामने रखी तो वो उस बात को लेकर मना कर देता है कि वो प्रियंका से कैसे शादी कर सकता है, क्योंकि वो खुद Shadishuda होने के साथ ही उसके बच्चे भी हैं। फिर इसी बात को लेकर प्रियंका यहाँ पर नाराज हो जाती है। इसके बाद कुछ और समय बीतता जाता है और जब दूसरी बार प्रियंका ने कपिल के सामने ये बात रखी कि वो उससे शादी करना चाहती है और वो उसकी दूसरी पत्नी बनने को तैयार है, पर इस बात पर भी कपिल ने साफ इनकार कर दिया, जिससे परेशान होकर अब प्रियंका कहती है कि मैं समझ गई, जब तक तुम्हारी बीवी सुनैना जिंदा है तब तक तुम मुझसे शादी नहीं करोगे, तब तुम अपनी पत्नी सुनैना को ही खत्म कर दो, जिसके बाद हम दोनों आराम से शादी कर लेंगे। ये बात सुनने के बाद अब कपिल के होश उड़ गए थे। फिर भी उसने एक बार को तो प्रियंका को समझाया कि वो ऐसा बिल्कुल भी नहीं कर सकता। फिर धीरे-धीरे शादी करने को लेकर रोजाना इन बातों पर झगड़ा होने लगा और जब फाइनली कपिल ने इनकार कर दिया कि वो शादी नहीं करेगा, मतलब नहीं करेगा, तब प्रियंका ने कपिल से कहा कि ठीक है, अगर तुम मुझसे शादी नहीं करोगे तो तुम मुझे 50 लाख रुपए दे दो और फिर मैं तुम्हारी लाइफ से, जिंदगी से हमेशा के लिए चली जाऊंगी। जबकि कपिल के बयान के मुताबिक पिछले सात सालों में उसने प्रियंका के ऊपर टोटल 40 लाख रुपए का खर्चा कर दिया था उसकी सुंदरता को बनाए रखने के लिए, क्योंकि प्रियंका जब सुनैना से और भी ज़्यादा सुंदर दिखना चाहती थी और उसने अपने ब्यूटी को लेकर हर मेडिसिन और इंजेक्शन का सारा खर्च कपिल से ही वसूल किया करती थी और बाकी का खर्च भी कपिल ही उस पर उठाया करता था।
खैर, 50 लाख की डिमांड से कपिल परेशान रहने लगा और कुछ दिनों बाद हार मानकर वो अपनी पत्नी सुनैना के पास गया और बीते सात सालों की अपनी और प्रियंका के रिश्ते की कहानी को बताते हुए ये भी बताता है कि वो यानी कि प्रियंका अब तुम्हें मारकर मुझसे शादी करना चाहती है। यानी कि प्रियंका मुझसे कह रही है कि मैं तुम्हें रास्ते से हटा दूं और उससे शादी कर लूं और ऐसा ना करने पर उसने मुझसे 50 लाख रुपए की डिमांड की है। सुनैना को उसकी सच्चाई जानकर जोरों का झटका लगा, लेकिन अब जैसा कि प्रियंका ने कपिल से कहा कि तुम सुनैना को खत्म कर दो, ये बात सुनकर सुनैना के होश उड़ गए थे और अब यहीं पर एक हेर फेर किया जाता है। यानी कि सुनैना कपिल से कहती है कि तुम प्रियंका को ही खत्म कर दो, जिससे ना तो तुम्हें पैसे देने पड़ेंगे और तुम्हारा रास्ता भी साफ हो जाएगा। और यहीं पे बहुत बड़ा ट्विस्ट आता है, क्योंकि कपिल को किसी ना किसी का मर्डर तो करना ही था। अब चाहे वो अपनी पत्नी को अंजाम तक पहुंचाए या फिर अपनी माशुका प्रियंका को, चुनना तो सिर्फ कपिल को था, जो कि उसने अपनी पत्नी को चुना। फिर क्या था, उसने अपनी पत्नी के साथ मिलकर घर के दो नौकरों को पैसों का लालच देते हुए अपनी प्लानिंग में शामिल कर लिया और प्लानिंग के मुताबिक अब कपिल ने प्रियंका को अपनी गाड़ी में पिक करना था और हुआ भी कुछ ऐसा ही। 14 मार्च 2022 को प्रियंका अपने घर से ये बोलकर निकलती है कि वो एटीएम पर कुछ पैसे निकालने के लिए जा रही है और इसी दौरान कपिल प्रियंका से बात करके सब कुछ उसे बता चुका था कि वो अपनी बीवी के साथ कहीं घूमने जा रहा है, तो उसे भी साथ में चलना चाहिए और इसलिए अब वो एटीएम के पास पैसे निकालने के बहाने घर से निकलकर बाहर आती है और जैसे ही एटीएम से पैसे निकालकर बाहर आई तब कपिल की गाड़ी उसके सामने खड़ी हुई थी और बिना देरी किए कपिल की गाड़ी में बैठकर प्रियंका उनके साथ चल देती है। दिल्ली से होते हुए राजस्थान के अलवर के ततारपुर पहुंचने से पहले ही चलती हुई कार में धार्मिक संगीत बजाना शुरू किया जाता है। ऐसे संगीत बजाने के पीछे की वजह ये बताई गई कि लोगों का ध्यान उस गाड़ी पर नहीं पड़ेगा और चलती हुई कार में ही पीछे की सीट पर बैठे हुए दोनों नौकरों ने मिलकर मौका देखकर प्रियंका के गले में रस्सी फंसाकर तब तक पीछे की ओर खींचते रखा जब तक कि उसकी सांसें न रुक गई, जिसके बाद चलती हुई कार के अंदर ही जैसे तैसे करके उसके शरीर को बोरी के अंदर डालकर उसे अच्छे से बांध लिया गया और फिर उसी पुल के पास में पहुंचकर जब सूर्य अस्त हो चुका था, यानी कि थोड़ा-थोड़ा अंधेरा हो रहा था, उसी समय के अंतराल में उस बोरी को पुल के ऊपर से नीचे फेंक दिया जाता है और फिर ठीक दो दिन के बाद यानी कि 16 मार्च को उसकी खबर पुलिस तक पहुंच जाती है। हालांकि उन चारों को पकड़ लिया जाता है और उस गाड़ी को भी जब्त कर लिया जाता है जिस गाड़ी में इस घटना को अंजाम दिया गया था, और सजा के तौर पर उन्हें उम्र कैद की सजा दी जाती है। तो ये है एक स्कूल टीचर की कहानी जो अपने ही फैलाए हुए जाल में खुद ही फंसकर अपनी जान गंवा बैठी। दोस्तों, आपकी इस केस के बारे में क्या राय है? आपके अनुसार इस केस में क्या सजा मिलनी चाहिए और क्या प्रियंका के साथ सही हुआ या फिर गलत? मुझे कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइएगा। आपका हर एक कमेंट मेरे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है और अगर आपकी हमारे चैनल के बारे में भी कोई सुझाव है तो वो भी मुझे कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइए। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब और पास वाला बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि ये आपके लिए तो फ्री है लेकिन हमारी इससे बहुत ही अधिक मदद होती है। मिलती हूँ एक और नई सच्ची घटना के साथ, तब तक के लिए सतर्क रहिए, स्वस्थ रहिए। जय हिंद, जय भारत।